नमस्कार मेरे चैनल पर आप सब का बहुत बहुत स्वागत है यह आप मेरे वीडियो पहली बारी देख रहे हैं तो मेरे चैनल पर विजिट करें आपको अच्छा सीखने को मिलेगा क्रोशेट और निटिंग के बारे में बहुत कुछ जानने को मिलेगा तो आए आज हम इस व दोड़ा मैंने दो लाइन एक साथ कैसे बनाई जाएंगी वह मैं आपको बताऊंगे यह बहुत ही जल्दी जल्दी बढ़ता है इस तरह से डबल क्रोशेट करना और इसमें डबल क्रोशेट की दो रो एक साथ मनती देखने में ऐसा लगता है यह मैंने इसकी मैं पांचवी और छटी लाइन बना रही हूँ लेकिन यह इसकी तीसरी ही लाइन है तो यह बनाना बहुत असान है इससे आप अपने स्वेटर कार्डिगोन या मफ पर में किसी भी तरह से इसे यूज़ कर सकते है और जल्दी जल्दी बढ़ने वाला तरिक्का है यह डबल क्रोशेट को जल्दी जल्दी हम कैसे बढ़ा सकते हैं तो इसके लिए हम पहले अपना क्रोस लेंगे क्रोस लेने के बाद इसमें मैं आपको 10 चैन डाल के दिखाती हूँ तो यहां से अब देखिए हमने यहां से हमने फाइव चैन लेनी है यह हमारी फर्स्ट रो शुरू हो रही है यह वाली यह फर्स्ट रो है जो यह शुरू हो रही है तो यहां से हमने फाइव चैन लेनी है यह हमारी फर्स्ट रो शुरू हो रही है यह वाली यह फर्स्ट र करेंगे हैं देखे। यहां करांट करेंगे हम वान टूर थ्रीनि जो फटर चैन है इपने इस तरह से हुक अंदर लेनी है क्रोशट ठूख और अभी जो हमारा धागा रहा है इसको हम इसके उपर से इस तरह से लेंगे यह हमारे पास टोटल होगे वान टू थरी फूर फूर होगी अब हमने इस से जिसमें तीसरी और दो दो डबल क्रोश चेन की चोड़ दीनिये है मिकी गया है दो चैन की चोड़ 35 अखे और अपस हमें तरह से और हम इस इन दो में से ऐसे इस तरह से निकालेंगे और अब हमने यहां से यह दो का एक करने फिर दो का एक करने फिर दो का एक करने इस तरह से और फिर हमने दो का एक करने यह देखें यह हमार पास एक और एक दो लाइने बन की अब हम अगला लेंगे अब आगे हमने बल ले अब हमने देखिए थोड़ा सा ध्यान देने वाली बात है आप यहां से हमने कहां से लेना है यह हम इस के यहां से हमने इस वाले से लेना है यह वो है जो हमने उपर से बल लिया था वो वाला पॉर्शन है तो अब इसको करना देखते हैं कैसे करेंगे बल लेने अब यहां से ह और इसको ऊपर से लेंगे इस तरह से अब यह मरपास चाहरोगे यह ध्यान mustape हूआ हो यहां से हमने अब होक निकालने है डिक से अगले से यहां से अगले में से इस तरह से और यहां से बले थी इस तरह विदेख हैं कि यह में रपस 5 है ऑऊम ने कलें ऐदने और यहां से 2 9 फिर हमने 2 कॉ पस्काइए और 2 का अधुनक हो तो यह में यहां से अलक पता लेंगा और यहां से हमने इस मोड़े से लिन नहीं乾 भी हुआ यहां से अलग पथा लगेंगा फिर से दिन कौन अ रला लेना हिसाननों से नहीं तो वो इस तरह से डिजाइन नहीं आ का जैसे यह डिजाइन बना हूए देखि इस तरह यह से पूब दिर भी जाता हुग यह फार दिखाएगा यह अब आ यहां से इसको अंदर से लेते हुए और जागे कोप लेते हुए अब अगली जो चेन है हमारी यहां से उसके अढ़ minist से ऐसे एक ऐसे आगा अब हमने फिर दो कट एक दो कट एक दो कट एक दो कट एक और दो कट इस तरह से फिर से देखें यहां बार वाले से लगा उपर से अगली चैन में से यहाँ से एसी है यागा हमर पस आभामर पस इस तरह यह ऐसी और ऐसी और ऐसी और शीज़ी कट एब रहे और यह हमरी इस तरह से दिखाए देर ही तो मैं इह कंपलेट कर इंदी कि यहाँ से लाज टो में यहां से लेंगे और यहां से देखिए अपने आप पता लगता है कि हमने कौन से बाहर की तरफ को यह जो इधर से है इसमें से लेंगे बाल लिया और यहां से अगली चैन में से लेते हुए इस तरह से हमर पासी पांच बन गए आब हमने दो का एक दो का एक इस तरह से दो का एक और यह दो का एक यह हमारे रो कंप्लेट होगी यहां से अब हम गूम जाएंगे अब हमने देखिए फिर से हम क्या करेंगी इसमें फाइव चेन लेंगे जब शुरुवात करनी है तो हमने हर बार में फाइव चेन लेनी वान टू थ्री फोर फाइव यह पांच चेन तीन तीसरी चेन है उसमें से हमने इस तरह से अंदर से लें फिर हम धागे को ऊपर से लेंगे इस बिख यह ऐसे उपर से आभाळ में यह दो चेन छोड़ देने और यहां से इस को यह हमने हमारा ऐसा डबल क्रोशट होगे आपके अगने अगला डवल क्रोश्ट बना रहे तो हम अगले वाले में से लेंगे इस में से लेंगे यहां से आप इसको इस तरह से देखिए अब फिर से हमार पास यह फाइव होगे अब हमने यहां से दो का एक दो का एक दो का एक और दो का एक इस तरह से फिर से वैसे ही आप देखिए फिर से हमारा वही तरीका यह देखि वह इसमें से लियने है कहा थि तो बड़ लेंगे और हुक को हम यहां से इस तरह से लिए खांगे ब अपर से लिया और फिर अबल स्वायन एग से यहसे मीस्टा ताaimer हाला यहां तक बुनते हो आएंगे और फिर हमारा रिपीट वैसे ही चलेगा और यह बुनते हुए ऐसे दिखाई देगा इस तरह से उमीद है आपको यह डवल क्रोशेट दो की दो लाइने एक ही बार में बनानी असान लगेंगी और पसंद आएंगी मिलते हैं जी अगली वीडिय में बन्यावाद